Good morning everyone. Here is your new chapter for English grammar, use of and, but or. And और but लेकिन और और जब भी दो चीज़ों के बीच में कंपैरिजन होता है कि ये या ये दोनों में से एक डिसाइड करना होता है तो क्या यूज़ होता है? और। ठीक है, जब हमें किसी सूचना को जोड़ना होता है, दो सेम एक जैसी चीज़ें होती है तो उनके बीच में क्या यूज़ होता है? एंड। जब हमें किसी विकल्प को बताना होता है कि दो में से एक चूज़ करना है तो क्या यूज़ करते हैं? और। और जब हमें किसी भिन्न बात को बताना होता है अलग से तो हम क्या यूज़ करते हैं? बट। ठीक है, I am busy and looking after my master house. दोनों बातें हैं, एक ही बात जने के बारे में बात हो रही है तो किससे जोड़ा उसे? एंड से। ठीक है, hold your breath for five to ten seconds और only as long as you comfortably can. अब ये देखो एक ही बारे में बात हो रही है, लेकिन वो कह रही है या तो तुम फाइव टू टेन सेकेंड्स रोको या फिर उतना रोको जितना तुम रोक सकते हो, यानी कि वो उसे चॉइस दे रही है। दो में से जब एक चॉइस की बात होती है तो क्या यूज़ होता है? और। You can also do it in evening but there should be a gap for four hours after the last meal. इसमें भी यहाँ पे भी देखो वो बोल रहे हैं कि आप बाद में भी कर सकते हो, लेकिन अब यहाँ पे कंडीशन वाली बात आ गई तो हमने क्या यूज़ किया है? बट। ठीक है, अब इसी तरीके से ये जो एक्सरसाइजेज हैं ये फिल करनी है आपको, ये आपको अपनी बुक में ही, नो, यस, अपनी बुक में ही करनी है। That is a great idea, you are so talkative, कि बहुत अच्छी बात है, तुम बहुत टॉकेटिव हो। दो अलग अलग बातें हो गई तो हमने क्या करा यहाँ पे use but. He return home, decided to go to school daily. एक ही जने के बारे में बात हो रही है कि वो घर आया और उसके बाद उसने डिसाइड किया, तो दोनों एक ही बात है तो यहाँ पे आ गया एंड। इसी तरीके से आपको ये पूरी एक्सरसाइजेस इस बुक में ही फिल करनी है। ठीक है, next chapter is eleventh, use of there is, there are, there was, there were. There is और देयर आर और देयर वॉज और देयर वर, ये आप एक बार पहले भी, आप अभी तक छोटी क्लासेस से लेकर अभी तक इसको पढ़ते आए हैं, वो ही हम वापस रिवीजन कर रहे हैं। ठीक है, निम्नलिखित वाक्यों को देखिए। There are many passengers in the bus, bus में बहुत सारे लोग थे, सो हैं। There was a frog in a pond, और पॉन्ड में एक फ्रॉग था। उपयुक्त वाक्य में सब्जेक्ट नहीं है, यहाँ पे कोई भी सब्जेक्ट नहीं है। इस प्रकार के वाक्यों में एक वचन के साथ में देयर इज और देयर वॉज और बहुवचन के साथ में देयर आर और देयर वर का यूज़ करते हैं। यानी कि सिंगुलर नंबर्स जब होते हैं तो देयर इज और देयर वॉज लगता है, प्लूरल नंबर होते हैं तो देयर आर और देयर वर लगता है। प्रेजेंट टेंस है तो प्रेजेंट की बात हो रही है तो इज़ लगेगा, पास्ट की बात हो रही है तो वॉज लगेगा, प्रेजेंट की बात हो रही है तो ए आर लगेगा और पास्ट की बात हो रही है तो वर लगेगा। ठीक है, देखो कुछ examples. There were some mangoes in the basket, there was an obedient students. यहाँ पे मैंगोज प्लूरल नंबर था इसलिए वर लगा दिया, यहाँ पे सिंगुलर है इसलिए वॉज लगा दिया। ठीक है, there is a flock of sheep, singular है तो इज लगाया है। There are twelve months, twelve plural है तो आर लगाया है। इसी तरीके से आपको ये वाली एक्सरसाइज अपनी पूरी बुक में फिल करनी है। Okay, bye.